ललिदपूर साथ दो बाच बाचा हामी उत्तरी भेग जाते सं ललिदपूर को ग्रामिड बस्ती भार्देव सम्मको यात्रा हो हम्रो देशमा दोंद सुरुप है पसे ग्रामिड बस्ती मसान जस्ते बन अपगे गाउंको सम्पूर मौलिक परंपरा धोस्ता भाई गाउंको सुरुपने फेरियो सुरुप विस्तारे ग्रहन गर देशा अहा, हेरदा कती शुंदर लाक्स ए ग्रामिड बस्ती हरू शाचाई भन्ने हो भने नेपाल को मौलिक परंपरा गाउंने जिवन ने हो गाउं गाउंको बस्ती हो नेपाद गाउं बासी आफेले उत्पादन गरेको खाद्यान बाच आत्मा निर्वर थियो राजधानी संग जोड़िये को गाउं भारदेव गाउं हो यो दर्शक व्रिंद आज़को हमरे यात्रा यहीं सम्म हो रमेश कुमार स्रेस्ट घरत पुर्वी नवल परासी तीर हो सानो तीनो बंद व्यापार गर्थे उनि पनी देशमा बर्देगाय को दोंद रहरेक हपता हुने नेपाल बंद जस्ता गतेविदिले दिगदार भाये काठमांडों संग जोड़िये को थियो उनको ब्यापार कामाई गर न पाये नन उनि बैकल्पिक काम खोज न थाले चराको बोली ज्यादे मन पराउने रमेश बेला बेलामा गाउ घरतीरा खुमन जान्थे आजबंद दस बर्ष अगी एक पटक उनी आफनु भांजासंगा घुमदेई आई पुगेगा थिये यहां यो भार्देव गाउमा तेती खेर उनले यहां देखे योटा सान खोलाको पानी एसाई बगेर गई रहेगो इस थानियर नजीक का साथीले आउन्होस एतै केही गरव मित पुरा करे भार्देव को टो खोलीले आकर्शित रमेश ले गाउमाई बसेरत काम करने शोच बनाई गंदी आयाए गोथे कमने सिलचलेता behavior अंकि ऐसी शोच बड़ामा फ्रय करोड़ते यहां कि वादर्व कौला sensors are रखेर खे कें अदा होने लिए था हने शोचनले पानी बगे इंदожет पानी डभे पानी डेल का में की और डेने कार देसे हैं, शो दायरी के अगारी गोरें चाहिए, यह है करें मुख्य गाउन लेले आन सकर्थ के घरणा बहने बहने गुखायरा यह अगा अगा भावी कर्काल्यान करते हैं यह सो अगा है अधार मत्स्यमन भिगास कर दोश्मान अगा भुझ गाव तेस्पची वहां वहां बित्न भाय, वहां मुर्च्य प्रदान इसतो के नामतिमा, अनि महां लेश देरे सवय गरनुगा, मत यह पंग्चुल थेना वहां लेश गरनुगा, रमेश जी आउनुस जम बनुगा, महां ले रावनुगा, सवय प्रावे देवर, अनि पानी अरो अनि तेस्पची शुरुमा तथ विस्तारे गरेगो, सिग्ने जाने क्रम मा, अनि तेवलामा बजार थेने शुरते थे, यो दस्परसागारे कुरावे, तेथे थेना यो रमेश ली, दस बरसा अगी, सुरुगारे कुरावे, यो रमेश ली, दस बरसा अगी, अरेको रेन्बो ट्राव्ट माचा फाम हो, उनले सुरुका दिनमा माचा मात्रे उत्तातन गरने शूच राखे, उपभोगता हरुको तेती ख्याल गरे नन, तर अहिले, यो माचा मन परावने हरु प्रस्तस्तै रहेशन भन्ने था हाभयों सुरुमा राम्रे भायता पनी विस्तारे समस्य हरु देखना धालेु। परिवर्तन भई रहने मौसम देखी, दानाले समेत माचालाई असर पुर्यावना धालेु। अहिले उनी, आप है माचा को दाना उत्तारा पर्शन। पर्शन। तेस परची एस परचुनोती वर्यु देले रहेशे। आनि एसको चुनोती में घ्राजलापन कीती। सब बड़ घरेगो छाईने बानू जदी चाईने मात्रामा। तेस परची आप है शिखदै, शिखदै। अब यसको फिर अपडेट होना पुन देजिए। अरेक बार्शा है। नाय नाय रोग होरको। मौसमों सारको रोग। अब यसला सब बंदा अमले समस्ट्या बनेगो दानामा। अब दाना आमर यांगुत पादन हो देना। शप्पी विदेश पड़ले होने यसको जती पेंचाइनी रोमेठील होरू। अब यसको दाना एती सेंसिटिव होंचा। दानाले करदा हैरे तेरे रोगा होने। अब आफेक उत्वादन कांताले दानाले तेले करदा हैरे। अब आफेक उत्वादन कांताले माचा को साई जनुस्तार दाना को मोली अपनी फरक फरक होन्छा। रमेज बजार को भंधा आफुले बनायको दाना हुआउँधा। माचा को मृत्तु दर कम होने बतावसन। मरी ऑपिनाए अगूंट सेले यहाद है मरने क्या मोख़चा हिदी पाख जब दाना ची उतिनी पाम जो बचार को दाना मालकती उप जो कि भी अपड़ी मरने को जो किर दियों को मरने बड़ी उन्स पानी को निश्चित तापक्रम आवसेक पर्षा। मोसम अनुसार पानी को तापक्रम मा फेर बदल भई रहने हुदा। तेस बारे जानकारी राखनु अती आवसेक हुँँछ। अंडा पार ने देखी बुरा उत्पादन रौ। भुर्ग्याउने क्रम मा पानी को तापक्रम बारे विशेश ख्याल राखनु पर्णे हुँँछ। यहला थाना जाई टाइम में देनुपर्षा। अनि पानी चाहें सीजन अन्सार जास्ते तब अब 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 गर्मी शुरू हुआ। अन्सार पातोल करते जार भर्षा। जार बुरू हुआ। माचान। बोलूम कम उँचा पानी कोुँँए। अब अब नियुआ थाभी हुआ। अब इंदाई होगी। तब एको यह खारे होगी। खारे बनाले यहां। यो पारवाड़ निश्की को मुल अरू ठाम जेर होंचा त्यांको ताप्रम खती छा अलकती लेक भगबारा पानी कम भापनी यहांको ताप्रम कम होंचा भुरा को श्राइज अनुसार ने दाना दिलो पर्षा और भर तष कर ना ने अलकती खती जा गोको तुमठोक ताप्रम के कर दाना पाम मतोर कोते होंचा थे सब्सकर बसना अने शुठने ना पौंचा तेसब्स काजिड़ ना यहांते होंचा क्या थियू आर्के फर्क भगबा ख़ patients मौसम फरक में, तापकर पनी फरक होंचा, पनी उपयोग तो साइज बनेगो ता भाईगो, हंता अब लाने ले, 0.03 देगी सुरू करचा, तर राम रचा, 0.5, 0.06, 0.06. मासा का भुरा को मुल्या, पनी इसको साइज अनुसार फरक फरक बुन्चा. रमेसली यहां अठारा रेस्वे बनाएका शन, करिब डेड रोपनी जमीन मा यो माचा पाल्दा धेरे खर्च भनेको दाना मा हो, उनको हिसाब मां पचाश त्रदिशत नाफा हुन्चा. यो माचा पाल्दा चाहाने हरुले सवय भन्दा धिचार पुल्यावनु करने गुरा को मुल्यतु दर अधिक्तम खुन्चा भन्ने जानी राखनु पर्चा. गुरा भुर काउदा धेरे समस्या आए कोर्शं। दिव चाहे प्राकृतिक रूप मा या प्राविदिक रूप मा खुना सक्षं। खुले समस्या आएको फॉरलिशन चाह प्राविदिक मा खुलें। ये बन् में सब्चार प्राविदिक रूप मोज। वर भुर्ण फॉक्तम खुले स्येति। जम्ले संब्सक्तम खुछार्यन मिलीत। जान दे निकाल दे चान दे निकाल दे साइज को भया यो पहले निकाले अरूप पछी हुन छा आणि तिसले गता हैरी दाना मां एंप02 कः नमशाक गजरा रामने भ़य भाया वाने । 153 पर 304 जैने इसमा उनसा माचा पालन मा दोस बर्शा लाम अनुभब भरी सके का रमेश यू माचा पालन इच्छू खरूलाई एस तो शनला हाती नचन कोई इच्छा होन गोलो क्ये काम गार्नी बानी होंचा कोई एक दम हमरुदा आवानी यस्ता सागी तुरूंते लिए पाउंपन नी तवहरे दाउन पर्शा अब एसको लाई पहला पूरा क्येस को नेगेटिव त्यो बुद्नों पर्याव अब एसको लाई चाहें तालीम पहला बुद्न पर्शा एकच्छी धूलो गार्नी हो जानी हो सिख दे जानूस थोरे थोरे बड़ गार्नूस तेस्वास तवहले अन्बब होन्छा अब उत्पादन तेरी कर बजार कहां जानी एदी बीकेनें मा पसरी उगरूंँ यह मैं आपिती राहे बेचूंगी है बन्नी तेव अब तेरी कुरा एकचुटी भूजे रा लागे बंचे रावरोंच रेंबो ट्राव्ट माचा पालन का लागी 10 तेखी 200 डिक्रिशेल्चियस ताप्रम ने ससानो सथा पानी भईक ठोच उपयूगत उन्छ आठ देखी 10 लाख लगानी बाट यो ब्यावसाई सुरू करना सम्भव उन्छ नव देखी 10 महीनामा माचा तया उन्छ चार ओटा रेस वे बनाईयो भणे चार हजार माचा पुरकाउना सकिन्छ चार हजार माचा बाटा 800 किलो खानी नाचा निसकन्छ हजार का दरले बेश्दा पनी आठ लाख हुन्छ तेसको आधा खर्चरक अठाउना पनी चार लाख कमाई हुन्छ तर परिवार के मानिस्टले काम गवन पर्ष काम तार राखे नाफा हुदै नौ तर पंदर दीश हजार पुरा हाले रख पंदर दीश लाख नेई ल्वगानी करदा अरू दो चार जना लाइत रोजगार्य पनी दिला सकन्छ दार लाखे नाफा नेइट। पटी दो रेश्वे, यानी तल पटी, अरेग वासा इस्टे बाया इस्टे खाबोर। रमेसले, ललितपुरको कौन्जो शोम गाउपालिकामा पर्नी, भार्दयो इस्तीद भालो खुलामा रेंबो ट्राउट माचा फ्राम चलाएकासन। उनली सात लाक बाट यो ब्यावसाय सुरु करेका थिये। उनको ब्यावसाय अहिले करड़ांको हार हारीमात पुगी उशा। उनी बर्षको 25 लाक शजीले कमाउशन। उनली यो माचा पालन सुरु गरदा कतेई बाट रेड लियेनन। एहीं कमाएर एहीं खर्च गरे। उत्पादन बढाउदे लगे। उनी अधिकामस समय एही फाममा बस्षन। उनका तीन जना सहयोगी शन। विहाने उठेर रमेस आपे माचालाई चारो दिन शन। उनका सहयोगी लिए रेस वे घोटी घोटी सफा गर्षन। रेस वे फुहोर भई भने माचामा रोग लाक्ष। चारो समय मा नदिये अली ठूलो माचाले सानुलाई खाई दिन्ष। यो मामसाहारी माचा भई काले यो कुरामा ध्यान दिन पस। माचा को ब्रेदी अनुसार ग्रेडिंग गरेर एके साइज का मात्र राखन पस। इस पटक रमेसलाई बागमती प्रदेश ले आर्थिक शहयुकरने भई कुसा। उनले नया भंडारन तथा दाना घर पनी बनावना भाड़े का सन। पोधाम गांदर अरुबसने दाना बनावनाँच। यो रेसवे बीच को दाना घरलाई भदकाईर यहाँ पनीच ओटा रेसवे थपने उनको यो जना सम। यो पुरानो आल्थ चलाई रागो यो इस्टोरूम भाई हो इस्टोरूम प्लस बताना बनावनाथ। यो पुरागो रेसवे बीच ओटा रेसवे बीच ओटावनाच। यो बने परदो प्रविश्वा असीलो पेशा हुना सक्ष। कीनाकि नेपालमा यो माचा पालंको राम्डो सम्भा अवनाः छ। कुन-कुन ठावमा यो माचा पालं गर्ण सकीनच। इसको सम्भावे छेत्रदारे बिच्त्रित अधेंपनी घुई सकेको छ। सरकारी निकाए बाट यो जानकारी पनी लिना सकीनच। यो पेसालाई पारिवारेक रूप मा गर्न सकीने हुदा आजये तपाई को गाउं ठाउं मा पानी को भर पर्दो र उपयुकत तात्रम भई को स्रोत खोजन बुजन सक्ना हो छो पिएमिली को ठुला सबॉट चाहिंज जस्तो जो फेमिली जाब यसको चाहिने उसाठाऊ त्या यहला चाहिं नितानता एकदम ही रेख देख करें दो सब्साइब यहाँ जो भीचे घंड अवन बर्श आजय आजय आत्यों नोनी बाव खवाए रहा कुने बर्श होने कुने बर्श होली बढ़ी क्म थे तो नि बावखे रहा अब महां एसमा चाहिन नच वडी गना लाग एक वाई रहा है आजय एक क्या कम जोड़ी अब काम्दार अरूंग उन्छा, तिन्जनासन, तिसपर्ची अब दाना को खर्चा उन्छा, तिसपर्ची अरू, ट्रांस्पोर्टरिशन पायो, इन अरूंछा. प्रूंग में अरूंग उन्छा उन्छा, तिसपर्ची अरूंगे। झाल झाल